हे गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर केल्विन में। I hope you all are happy, healthy and fit और अपनी अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे और पढ़ रहे होंगे बिल्कुल समय से और देख रहे होंगे केल्विन को बिल्कुल टाइम से। ठीक है जी, तो इसी पॉजिटिव नोट के साथ आज हम शुरू करेंगे अपना लास्ट चैप्टर की केस बेस्ड MCQs, जिसके अंदर आपको एक केस स्टडी दी गई होगी और उसके बाद उसके क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने होंगे। लास्ट चैप्टर जो है टर्म वन का, जिसका नाम है marketing management. Marketing management जो है इसके अंदर भी आपको नॉर्मल MCQs हमने करा दिए, ARQs हमने करा दिए, यानी कि असर्शन रीजन MCQs। अब बारी है हमारे इसके केस बेस्ड MCQs की। ठीक है, हमने हर बार आपको बताया है जब भी क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन केस बेस्ड स्टडी का आएगा तो पहले आपको क्वेश्चन पढ़ना है। पहले क्वेश्चन इसलिए पढ़ना है, आप कंफ्यूज नहीं होंगे कि केस कौन से चैप्टर से आया है। यहाँ तो हमें पता है हम केवल और केवल marketing management की केस स्टडीज कर रहे हैं, इस वजह से ज्यादा परेशानी नहीं होगी। आप पहले क्वेश्चन पढ़े या केस पढ़े, बात एक ही, आपका माइंड जो है पूरी तरह से फोकस है केवल और केवल marketing management की केस स्टडी सॉल्व करने के लिए। बट वहां पर ऐसा नहीं होगा, आप बार-बार जितनी लाइन पढ़ते जाएंगे आप कंफ्यूज होते जाएंगे और आपका माइंड घूमता रहेगा। ठीक है, तो without wasting any time let's get started with the case study number one. तो पहली केस स्टडी क्या कहती है, आइए पढ़ते हैं। भारत लिमिटेड एक कंपनी है, Bharat limited launch friend line, an exercise book and comprehensive stationery brand name. क्या काम है उसका? एक कंपनी है जिसने स्टेशनरी आइटम्स लॉन्च किए हैं, फ्रेंड लाइन कंपनी है, फ्रेंड लाइन भारत लिमिटेड कंपनी है, फ्रेंड लाइन उसके एक लाइन है, प्रोडक्ट लाइन है, comprising of ball pens, gel pen, gel pens and geometry boxes. After identifying the target market and understanding the needs and wants of the customer of that market. ठीक है, all their products were of good quality and eco-friendly. अच्छा जी, eco-friendly भी है उसके products, but expensive. They wanted to distinguish their products. They wanted, वो चाहते हैं अपने प्रोडक्ट को थोड़ा डिफरेंट दिखाना from that of their competitors. अब देखिए यहाँ पे वो कॉम्पिटिटर से डिफरेंट कैसे दिखेंगे, उन्होंने सबकी तरह प्रोडक्ट लॉन्च किया है बट उनका प्रोडक्ट कैसा है, इको फ्रेंडली, गुड क्वालिटी का तो है ही है और उसका इको फ्रेंडली भी है। They spend lot of efforts, time and money in creating the brand name.
As they knew that without a brand name they can only create awareness for the generic products. जो एक नॉर्मल प्रोडक्ट्स होते हैं, अगर उन्होंने ब्रांड नेम क्रिएट नहीं किया तो केवल और केवल वो awareness generic product, local products के लिए खाली अवेयरनेस प्रोवाइड करेंगे और can never be sure of the sale of their product. Sale जो है उनकी नहीं बढ़ेगी अगर उन्होंने ब्रांड नेम नहीं बनाया। The effort paid off and the demand for the products started growing. Grow करने लगी उनकी डिमांड प्रोडक्ट्स की। The customers liked the brand and became habitual to it. They did not mind paying a higher price. Over a period of time, it became a status symbol to buy Friendline brand because of its quality. The consumers felt pride in using them. Simple case study है, कहा गया है एक कंपनी थी भारत लिमिटेड, उसने लॉन्च किया एक फ्रेंड लाइन नाम का प्रोडक्ट। एक प्रोडक्ट लाइन थी पूरी जिसके अंदर वो स्टेशनरी आइटम्स बना रहे थे। उनकी प्रोडक्ट की खासियत ये थी कि वो क्वालिटी में तो अच्छे थे, उनकी प्राइस भी ज्यादा था, बट वो इको फ्रेंडली थे। और ये सब उन्होंने कब किया है, नीड और वांट्स को ध्यान में रखते हुए कस्टमर की। ठीक है जी, तो यहाँ पे इतनी बात हुई और वो चीज उनकी फिर चल पड़ी, लोग डिमांड करने लगे क्योंकि उनका प्रोडक्ट ने एक ब्रांड नेम क्रिएट किया। उनको पता था अगर आप ब्रांड नहीं बनाते हैं तो क्या होगा, आपका प्रोडक्ट कहीं पीछे रह जाता है। अगर एक ब्रांड आपने पहना हुआ है और आप एक ब्रांड यूज करते हैं तो लोगों की आदत होती है ब्रांड के पीछे भागना। तो अगर आपने उतनी इमेज क्रिएट नहीं की है अपने प्रोडक्ट की तो वो कहीं ना कहीं पीछे रह जाता है। ठीक है, तो सिंपल Case Study है, चलिए इसके बेस पे क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है देखते हैं। Which marketing management philosophy followed by Bharat Limited. अब यहां पर बात की गई है कौन सी फिलोसफी marketing management के द्वारा फुलफिल हुई है। चलिए जी, पहले तो आपको हम यही बता दें कि मार्केटिंग फिलोसफीज होती क्या है। मार्केटिंग फिलोसफीज या फिर मार्केटिंग कंसेप्ट भी बोला जाता है इनको, फिलोसफी या फिर मार्केटिंग कंसेप्ट्स। तो देखिए कौन कौन सी है। सबसे पहले आती है product concept. Product concept, product concept कहता है कि केवल और केवल हमें किस चीज पे ध्यान देना है, हमें प्रोडक्ट के फीचर्स पे ध्यान देना है, फी प्रोडक्ट की क्वालिटी पे ध्यान देना है, तो हमारी सेल्स जो है वो बढ़ जाएगी। फिर उसके बाद आता है प्रोडक्शन कंसेप्ट। प्रोडक्शन कंसेप्ट कहता है कि हम क्या करें, अपने प्रोडक्शन को, अपने प्रोडक्शन को किसी भी तरीके से इंक्रीज कर दें, तो उससे क्या होगा, हमारी जो पर यूनिट कॉस्ट होती है वो रिड्यूस हो जाएगी, जिसकी वजह से हमारा प्रॉफिट बढ़ जाएगा। फिर इसके बाद क्या हुआ, फिर एक कंसेप्ट आया that is selling concept. Selling concept ने सिंपल कहा केवल और केवल कुछ ना करो, अपनी सेल्स को इंक्रीज करने पे ध्यान दो, बाय एनी हुक और एनी क्रुक अपनी सेल्स को बढ़ाओ।
कोई भी हथकंडा लगाओ, कोई भी प्रमोशनल स्ट्रेटेजी लगाओ, बट अपनी सेल्स को बढ़ाओ। फिर लोगों की समझ में आया नहीं यार ये भी चीज नहीं चलेगी। फिर आया हमारा एक अच्छा concept that is called marketing concept. Marketing concept ने क्या कहा? मार्केटिंग कंसेप्ट ने कहा कि भाई जो आप सामान बेचते हैं वो केवल सिर्फ बेचना नहीं है, पहले मार्केट को आइडेंटिफाई कीजिए कि भाई मार्केट में लोग क्या चाहते हैं, उनकी नीड क्या है, उनकी वांट्स क्या हैं। तो सबसे पहले आप आइडेंटिफाई कीजिए, identify need and wants of the customer, ठीक है। फिर उसके बाद आप देखिए जो उनकी नीड है उसके हिसाब से आप प्रोडक्शन कीजिए, देन कस्टमर को बेच करके सेटिस्फाई कीजिए। तो आपको कुछ भी नहीं बनाना है, कुछ खराब नहीं बनाना है, केवल और केवल वो चीज बनानी है जो कस्टमर डिमांड करता है, ठीक। चलिए जी, मार्केटिंग कंसेप्ट। फिर उसके बाद आया एक छोटा सा कंसेप्ट, सोसाइटल मार्केटिंग कंसेप्ट। अब देखिए ये बड़ी छोटी सी चीज है बट बड़ी हेल्पफुल है आपकी इमेज बिल्डिंग के लिए। सारे कंसेप्ट्स आपने पढ़ लिए, मार्केटिंग कंसेप्ट सबसे अच्छा निकल कर आया, बट मार्केटिंग कंसेप्ट में एक और चीज जोड़ दी गई, that is called societal. Society को जोड़ दिया गया। कहा गया कि भाई we are living in a society, we are doing business in a society, our offices, our factories established in the society, we are taking the resources from the society. तो सोसाइटी का बड़ा ध्यान रखना है भाई। तो सोसाइटी का ध्यान कैसे रखेंगे? देखिए भाई इसका नाम है सोसाइटल मार्केटिंग कंसेप्ट। तो मार्केटिंग कंसेप्ट तो पूरा का पूरा ले लिया हमने, तो इसके अंदर हमने दो चीजों का ध्यान रखा। किस किस चीज का? एक तो कस्टमर की नीड का, कि भाई कस्टमर की नीड जो है वो पूरी हो जाए, और दूसरी बात सोसाइटी को भी फायदा हो, that is called society wellbeing. Society का फायदा हो, किसी को नुकसान ना पहुंचे हमारे प्रोडक्ट से। तो ये सिंपल चीजें हो गई। सोसाइटी का भी ध्यान रखते हुए आपको अपना प्रोडक्ट बनाना है, बेचना है, आइडेंटिफाई करके नीड्स को। तो ये हमने कंसेप्ट्स आपको इसलिए पढ़ाए हैं, केस स्टडी के साथ साथ आपके पांचों कंसेप्ट्स रिवाइज भी हो गए और आपको पता चल गया कि भाई कौन से कंसेप्ट में क्या बात पूछता है, ठीक। चलिए जी, अब अपने वापस क्वेश्चन पे आते हैं। केस स्टडी वही थी कि भाई अच्छी क्वालिटी के इको फ्रेंडली प्रोडक्ट्स बना रही है। Which marketing management, which marketing management philosophy followed by Bharat Limited. देखिए भाई भारत लिमिटेड ने क्या किया, भारत लिमिटेड ने पहले नीड्स को आइडेंटिफाई किया है लोगों की, फिर उसके बाद अपना प्रोडक्ट बनाया है। और एक और बात, उसके अंदर एक और चीज क्या है, इको फ्रेंडली। अब आप, हमने आपको क्या बताया था कि भाई नीड्स को आइडेंटिफाई करके सोसाइटी का ध्यान रखते हुए जब बनाते हैं तो वो केवल मार्केटिंग कंसेप्ट नहीं रह जाता, वो बन जाता है सोसाइटल मार्केटिंग कंसेप्ट। ठीक है, तो आंसर हमारा यहाँ हो जाएगा, कौन सा फॉलो किया है भारत लिमिटेड ने? भारत लिमिटेड ने किया है सोसाइटल, सोसाइटल कंसेप्ट। देखिए भाई मार्केटिंग कंसेप्ट तो है, बट उसके बाद उसने सोसाइटी की भी बात करी तो सोसाइटल मार्केटिंग कंसेप्ट हो गया, तो सिर्फ ये नहीं आएगा। प्रोडक्शन कंसेप्ट, वो केवल प्रोडक्शन पे ध्यान नहीं दे रहे हैं पर यूनिट कॉस्ट को कम करने के लिए, वो क्वालिटी प्रोडक्ट्स बना रहे हैं, उनके प्रोडक्ट्स महँगे भी हैं, तो प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट भी नहीं चलेगा। प्रोडक्ट कंसेप्ट जो है, प्रोडक्ट कंसेप्ट भी इसके मार्केटिंग में इन्वॉल्व हो गया, वो जो क्वालिटी फीचर्स के ऊपर काम करते हैं वो मार्केटिंग कंसेप्ट में इन्वॉल्व हो जाता है। तो मा-, और सोसाइटल में सारे कंसेप्ट्स इन्वॉल्व होके वो सोसाइटल बन जाते हैं। ठीक है जी, तो प्रोडक्ट कंसेप्ट भी नहीं है यहाँ पर, केवल और केवल कौन सा कंसेप्ट है, societal concept. Answer is C. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, चलिए पढ़ते हैं next question. What is the main focus of the marketing philosophy identified in question number 1? कौन सी मार्केटिंग फिलोसफी थी क्वेश्चन नंबर 1 में? Societal marketing concept. Societal marketing concept. तो उसको ऊपर किस किस चीज पे फोकस रहता है सोसाइटल मार्केटिंग कंसेप्ट में, चलिए जरा देखें किस किस चीज पे फोकस रहता है। ये देखिए भाई, सोसाइटल मार्केटिंग कॉन्सेप्ट में कस्टमर नीड्स और सोसाइटीज वेलबींग, कस्टमर की नीड भी पूरी हो और सोसाइटी का भी पूरे का पूरा ध्यान रखा जाए। ठीक है जी, तो अब आते हैं यहाँ पर main focus, quantity of the product. Quantity of the product तो प्रोडक्शन कंसेप्ट में आता है, ये नहीं आएगा। सोसाइटीज वेलबींग, हाँ जी सोसाइटी की वेलबींग आएगी। कस्टमर्स नीड, ये भी आएगा। डी में क्या है, बोथ बी एंड सी, तो आंसर हमारा यही हो गया। ये दोनों चीजें हमारी आती हैं, क्या क्या, एक तो कस्टमर की नीड और दूसरा सोसाइटी भी आती है, क्योंकि वो नीड्स को देखते हुए इको फ्रेंडली प्रोडक्ट्स बना रही है। तो answer is D, both B and C. ठीक है, चलिए भाई आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। चलिए जी, they spent lot of efforts, time and money in creating the brand name. उन्होंने ब्रांड नेम बनाने के लिए अपने बहुत एफर्ट, टाइम, पैसा सब कुछ लगाया है। As they knew that without a brand name they can only create awareness. सिर्फ वो अवेयरनेस तो क्रिएट कर देंगे, but and can never be sure of the sale of their products, but उनकी सेल जो है वो नहीं बढ़ेगी। द एडवांटेज ऑफ ब्रांडिंग, पहले तो ये समझे भाई what is the meaning of branding.
ब्रांडिंग का मतलब होता है जब आप अपने प्रोडक्ट की एक इमेज बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप एक शू पहनते हैं एडिडास का, तो एडिडास का शू महँगा क्यों होता है? नॉर्मल शूज भी वैसे ही होते हैं, क्वालिटी उससे भी अच्छी आपको हो सकता है किसी और ब्रांड में मिल जाएगी, बट उन्होंने जो अपनी इमेज बिल्ड की है वो आपसे अपनी गुडविल के पैसे लेते हैं। जो वो अपना काम कर रहे हैं, गुडविल का पैसा होता है ब्रांड नेम। तो ब्रांडिंग की एडवांटेज यहाँ पे कौन सी की गई है? Product differentiation, differential pricing, ease in introducing new product, facilitate advertising and display programs. अब देखिए ये एडवांटेजेस तो सारी ब्रांडिंग की हैं, बट इन लाइंस के अकॉर्डिंग क्या कर रहा है वो। देखिए जी, केस में कहा गया था प्रोडक्ट्स तो बहुत सारे हैं मार्केट के अंदर, उसके कॉम्पिटिटर्स बहुत हैं, बट उसका प्रोडक्ट जो है इको फ्रेंडली है और उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, वो महँगा भी है। तो उससे क्या होता है, जब आप ब्रांड होता है, पचास तरह की चीजें रखी हुई हैं, पचास तरह के शूज रखे हुए हैं, बट वहाँ पर अगर मैंने एक कंपनी का बहुत अच्छे ब्रांड का शू जाके रख दिया तो सब लोग उसको छोड़ करके वो ब्रांड देखेंगे। क्यों? क्योंकि वो अपनी गुडविल और इमेज ऐसी बना चुका है कि उसका प्रोडक्ट अलग ही चमकता है। This is because, uh, to identify the product from the crowd of the product. पूरे प्रोडक्ट्स में से आपका अलग ही प्रोडक्ट चमकेगा, that is called product differentiation. तो यहाँ पर ब्रांडिंग का जो है कौन सा फीचर फॉलो हुआ है? Product differentiation. आंसर हमारा है प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन। अब ये डिफरेंशियल प्राइसिंग क्या होता है कि भाई आप जो है अलग-अलग प्रोडक्ट्स की अलग-अलग प्राइस रख सकते हैं उसकी रेंज के, अ, उसकी वैरायटी के, क्वालिटी के according. Easy in introduction new products, जो ब्रांडेड जो बड़ी कंपनीज होती हैं उनको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, सिर्फ एक छोटे से लॉन्च के साथ वो अपने नए-नए प्रोडक्ट्स लॉन्च कर देती हैं। Facilitates advertising and display programs, ये भी एक नॉर्मल है ब्रांडिंग के लिए कि भाई अगर उसने कहीं भी एक छोटा मोटा प्रोग्राम किया तो उससे भी उसको फायदा हो जाता है। फिलहाल इसके हिसाब से हमारा आंसर हो गया प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? Over a period of time it became a status symbol. अब आपने देखा होगा बहुत सारे लोग हाथ में बहुत महँगी घड़ी पहनते हैं, तो वो क्या होता है, वो किस लिए, वो फ्लॉन्ट करने के लिए, भाई ये हमारा स्टेटस सिंबल है। जितना रिच आदमी होता है वो उतनी महँगी चीज पहनता है, क्योंकि वो उसको लगता है कि अगर मैं कुछ छोटी मोटी चीज पहनूँगा तो मैं अपनी क्लास को, अ, अपने क्लास को रिप्रेजेंट नहीं कर पाऊँगा। मैं अपने क्लास को जब रिप्रेजेंट कर पाऊँगा जब मैंने कोई एक ब्रांड पहना होगा। तो ये ब्रांडिंग की सारी फीचर्स होते हैं। Frontline brand because of its quality, the consumers felt pride in using them. Which of these benefits a customer seek by using branded item? इसमें से कौन सा जो बेनिफिट है ब्रांड यूज करके क्या उसको मिलता है? भाई आप ब्रांड पहनो, आप बिना ब्रांड का कोई पहनो तो आपको क्या सेटिस्फेक्शन मिलेगा? ये तो आप सबको पता है कि भाई कौन सा एक तो आपको फंक्शनल बेनिफिट, फंक्शनल बेनिफिट क्या होता है भाई, अगर अच्छा ब्रांड है तो ऑब्वियस है, अगर ब्रांड अच्छा है तो ड्यूरेबल होता है, रिलायबल होता है, कंफर्टेबल होता है, तो उसका फंक्शनल बेनिफिट तो आपको मिलेगा मिलेगा। साइकोलॉजिकल बेनिफिट, अपने मन की शांति के लिए पहनता है कि भाई मैंने तो ब्रांड पहना हुआ, कुछ फायदा नहीं हो रहा है उसको, बट वो इमोशनली साइकोलॉजिकली उसको लगता है <clears throat> कि भाई हाँ ये मेरे लिए अच्छा है, तो साइकोलॉजिकल बेनिफिट भी मिलेगा। सोशल बेनिफिट ऐसा कोई खास नहीं है ब्रांड पहनने का, आप ब्रांड पहनो मत पहनो तो सोसाइटी को कोई बेनिफिट, आपके पड़ोसी को क्या पता आपके पास कौन सा जूता है, आपके पड़ोसी को क्या पता आपके पास कौन सी वॉच है, और उससे उसके ऊपर कोई असर भी नहीं पड़ रहा, तो सोशल बेनिफिट नहीं होता। ये दोनों बेनिफिट हो जाते हैं। चलिए जी, both A and B is the answer, तो आंसर है हमारा डी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट Case Study पे आते हैं। नेक्स्ट Case Study क्या कहती है? Kathia, a famous chain selling large variety of products in the Indian market. Their products include chips, biscuits, sweets and squashes. Snacks का काम है। It charges comparatively higher price. वो ज्यादा प्राइस चार्ज करती है than its competitors as it sells quality products. Quality product बेचती है वो। तो यहाँ पर वो प्रोडक्ट कंसेप्ट को फॉलो कर रही है यहाँ तक, अभी तक। तो आगे देखते हैं। Beside it offers regular discounts to its customers and easy credit terms to its retailers. अब वो डिस्काउंट वगैरह भी देती है अपनी सेल्स को बढ़ाने के लिए, सेल्स प्रमोट करने के लिए डिस्काउंट देती है कस्टमर्स को, रिटेलर्स को अच्छा खासा उधार पे भी सामान देती है। It has 5 of its own retail shops. It also sells it to product through various grocery stores so that the products are made available to the customers at the right place, in the right quantity and the right time. It regularly uses different communication tools to increase its sales. और वो प्लेस मिक्स भी, चलिए बाद में बात करेंगे प्लेस मिक्स प्राइस मिक्स के। कहने की बात यह है कि उसके प्रोडक्ट्स अच्छे हैं, वो प्राइस भी थोड़ा ज्यादा चार्ज करती है, बट उसके प्रोडक्ट्स जो है इजीली अवेलेबल है। उसने डिफरेंट डिफरेंट ग्रोसरी अपने भी उसके पास हैं शॉप्स, अपने सेंटर्स भी हैं, अपने स्टोर्स भी हैं, बट उसने ग्रोसरी स्टोर्स पे भी अपना सामान रखवाया हुआ है, जिसकी वजह से आसानी से लोग उसके प्रोडक्ट को ले सकते हैं। ठीक है, अच्छा कम्युनिकेशन नेटवर्क है, अच्छी एडवर्टाइजिंग पॉलिसीज है उसकी, ये सब हो गया। चलिए इसके आप क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। Kathia is a famous chain selling large variety of products in the Indian market. Their products include chips, biscuits, sweets and squashes. Which of the following decision does not come under the marketing mix referred here? देखिए जी, मार्केटिंग मिक्स का मतलब पहले आप समझेंगे। चलिए एक पहले यहाँ पर चार्ट ही बना लेते हैं पूरा। What is marketing mix?
Marketing mix. Marketing mix is the mixture of four P's. अब ये फोर पीस कौन से होते हैं? P for product, P for price, P for place and P for promotion. अब इसके अंदर होता क्या क्या है भाई? जो प्रोडक्ट के अंदर होता है, प्रोडक्ट के अंदर आता है कि भाई प्रोडक्ट का ब्रांड कैसा है, ब्रांड, उसकी पैकेजिंग कैसी है, उसकी लेबलिंग कैसी है, ये सब चीज़ें हमारी कहाँ आती हैं? प्रोडक्ट के अंदर। प्राइस के भाई उस प्रोडक्ट का प्राइस कितना है, स्किमिंग प्राइस है, पेनिट्रेटिंग प्राइस है, प्राइस ज़्यादा है या प्राइस कम है, वो चीज़ हम यहाँ पर डिसाइड करते हैं। प्लेस, प्लेस के अंदर कि भाई वो आपके तरफ राइट टाइम पर, right, uh, time, right place, right quantity में कस्टमर तक पहुँच रहा है या नहीं। प्लेस में ये भी कह सकते हैं कि भाई बनने से लेके, प्रोडक्शन से लेके यूज तक हमारे यहाँ पर कितनी देर में पहुँच रहा है, ऑर्डर प्रोसेसिंग टाइम कितना है, वो सब यहाँ पर। प्रोश-, प्रमोशन के अंदर कि भाई उसके अंदर एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं वो लोग, वो सेल्स प्रोमो कर रहे हैं, वो पब्लिक रिलेशन कर रहे हैं, कैसे पर्सनल सेलिंग कर रहे हैं, पब्लिक रिलेशन हो गया या फिर पर्सनल सेलिंग हो गया, ये सब होते हैं हमारे marketing mix. Marketing mix is the mixture of four P's, जिसके अंदर प्रोडक्ट, प्राइस, प्लस प्रमोशन आता है। प्रोडक्ट के अंदर हम प्रोडक्ट के ब्रांड, पैकेजिंग, लेबलिंग, क्या प्रोडक्ट है उसके बारे में बात करते हैं। प्राइस के अंदर हम बात करते हैं उसका प्राइस कितना है, ज़्यादा है, कम है, स्किमिंग है, पेनिट्रेटिंग प्राइस है। प्लेस के अंदर कि भाई वो जो प्रोडक्ट है बनने से लेकर कस्टमर के पास कितनी देर में पहुँच रहा है। प्रमोशन के अंदर different different techniques to boost up the sales, simple चीज आ गई। चलिए जी यहाँ पे आ जाते हैं। Kathia is a famous chain selling large variety of products in the Indian market. Their products include chips, biscuits, sweets and squashes. Which of the following decision not come under the marketing mix referred here? देखिए जी, ब्रांडिंग, लेबलिंग, पैकेजिंग, ये सब किसके पार्ट हैं? ये सब हमारे तीनों जो हैं ये पार्ट हैं हमारे प्रोडक्ट के, ये पार्ट है हमारे प्रोडक्ट के। वेयर हाउसिंग किसका पार्ट है? वेयर हाउसिंग पार्ट है प्लेस का। वेयर हाउसिंग का मतलब होता है बेसिकली जो गोडाउन्स हमारे होते हैं, तो यहाँ पर पूछ रहा है कि इसके अंदर कौन सी चीज नहीं है। भाई चिप्स हैं, बिस्किट्स हैं, हम यहाँ पे प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं, बट प्रोडक्ट डिलीवरी की, प्रोडक्ट स्टोरेज की हम यहाँ पर कहीं बात नहीं कर रहे। तो आंसर आ जाएगा हमारा डी, क्योंकि यहाँ पे पूछा है not come under the marketing mix referred here, जो यहाँ पर फॉलो हो रहा है उसके हिसाब से इनमें से कौन सी चीज नहीं है। तो ये हमारा वेयर हाउसिंग हो गया। वैसे भी अगर आपको नहीं आता होगा क्वेश्चन तो आप एलिमिनेशन मेथड से भी निकाल सकते हैं। तो आंसर इज डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, it charge a comparatively higher price than its competitors as it sells quality products. Which of the following factor affect the marketing mix decision indicated here? देखिए जी, कॉम्पिटिटर ने अगर दस रुपए चार्ज किए हैं तो वो हमेशा ज्यादा ही चार्ज करता है। अब इसलिए क्योंकि सबसे बड़ी बात, अगर आपका ब्रांड अच्छा है, आपकी क्वालिटी अच्छी है, तो आप ज़्यादा का ज़्यादा महँगा सामान बेचेंगे और कस्टमर उसको पसंद करेंगे, क्योंकि जब आप क्वालिटी देते हैं तो कस्टमर कुछ पैसे ज़्यादा देने से कतराता नहीं है, उसको अपने हेल्थ के साथ कोई भी रिस्क नहीं लेना होता है। ठीक, तो इससे क्या फ़ायदा होगा? It, uh, it charge a comparatively higher price than its competitors as it sells quality products. Which of the following factors affect the marketing mix decision indicated here? तो सबसे पहले product cost, extended, uh, extent of competition in the market, the utility and demand of the product. अब उससे क्या इफेक्ट करेगा, उसने हायर प्राइस जो चार्ज करे हैं उससे क्या असर पड़ेगा? प्रोडक्ट कॉस्ट, जब हायर प्राइस चार्ज करे हैं उसने तो जो प्रोडक्ट कॉस्ट है वो कम हो सकती है हमारी। देखिए जी, कोई चीज़ मेरी दस रुपए में बन रही है, कोई चीज़ मेरी दस रुपए में बन रही है और मैं उसको पंद्रह रुपए में बेचता हूँ तो मेरा प्रॉफिट पाँच है। और अगर मैं उसी चीज़ को बीस रुपए में बेचूं, दस रुपए की जिसकी कॉस्ट है, और अगर उसी चीज़ को मैं कितने बीस रुपए में बेचूं तो मेरा यहाँ पर प्रॉफिट हो जाएगा दस, तो प्रोडक्ट कॉस्ट जो होगी वो मेरी कम हो जाएगी। ये वाली बात ठीक हो गई। Extend extent of competition in the market, और वो कंपटीशन मार्केट में इंक्रीज कर देगा, हायर प्राइस पर दे रहा है, क्वालिटी प्रोडक्ट दे रहा है। The utility and demand of the product, utility और डिमांड भी बढ़ जाएगी, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं जैसे ही आपका प्रोडक्ट का प्राइस ऊपर जा रहा है इट मीन्स वो प्रोडक्ट जो है अच्छा है। तो ये वाली बात भी ठीक हो गई। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हमारा हो जाएगा all of these. Answer is D, all of these. Normal question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। It has five of its own retail shop. It also sells its product through various grocery stores so that the product are made available to the customer at the right place, right quantity, right time. ये वाली बात हमने, which of the following is not a component of the mix referred here. अब यहाँ पर कौन सा mix right time right place के बारे में हमने कहाँ पर बात की थी, किस जगह बात की थी? हमने प्लेस मिक्स में बात की थी, right time right place right quantity. ठीक है जी, तो इसके अंदर कौन सा चीज नहीं आएगी? Warehousing, order processing, public relation, channel of distribution. अब देखिए वेयर हाउसिंग जो पार्ट है वो प्लेस मिक्स का पार्ट है कि भाई, अ, प्रोडक्शन से कंज्यूमर तक पहुँचने में कौन-कौन से चैनल्स लगते हैं, कौन-कौन से लोग आते हैं और कहां-कहां पर सामान को रखा जाता है, तो वेयर हाउसिंग आ गया। ऑर्डर प्रोसेसिंग, प्रोडक्शन से लेके कंज्यूमर तक पहुँचने में, जब जैसे कि आपने कोई भी एक ऑनलाइन स्टोर से सामान मंगाया, आपने ऑर्डर प्लेस किया, आपके पास दो दिन में आएगा, तो आप ऑर्डर को ट्रैक कर सकते हैं। तो देने की ऑर्डर देने की डेट से रिसीव करने की डेट को बोला जाता है ऑर्डर प्रोसेसिंग। दो दिन में सामान आपके पास पहुँच रहा है तो उसका मतलब उसकी ऑर्डर प्रोसेसिंग साइकिल कितनी है, टू डेज। ठीक है, तो ऑर्डर प्रोसेसिंग भी is the part of place mix. Public relations, public relation is the part of promotion mix. कौन से का पार्ट है? Promotion mix. अब उसने यहाँ पे यही तो पूछा है, which of the following is not a component of the mix referred here. तो यहाँ पर प्लेस मिक्स रेफर किया गया है क्योंकि right time right place right quantity की बात की गई है। चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ये भी हमारा कहाँ आता है, प्लेस मिक्स में। अब चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या प्रोडक्ट कस्टमर तक डायरेक्ट पहुँच रहा है फैक्ट्री से या फिर उसके बीच में कुछ मिडिल मैन आ रहे हैं, तो उसको बोला जाता है direct channel, zero channel, first channel, second channel, ये बोला जाता है। वन लेवल टू लेवल चैनल होते हैं वो, ठीक। तो ये भी हमारा किसका पार्ट हो गया, ये भी प्लेस का पार्ट हो गया। तो इनमें से तीन प्लेस के पार्ट हो गए, एक प्रमोशन मिक्स का पार्ट है, तो वही हमारा हो जाएगा आंसर। आंसर इज सी। कहां गया भाई आंसर, ये रहा आंसर, आंसर इज सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, it regularly use different communication tools to increase its sales. वो रेगुलरली यूज करता है क्या, डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिकेशन टूल्स, किसके लिए, to increase its sale. Which of the following is not a communication tool. इनमें से कौन सा कम्युनिकेशन टूल नहीं है। पहले तो हमने शायद आपको कुछ पढ़ाए भी कम्युनिकेशन टूल, यहीं से देख लीजिए। Advertisement, sales promotion, public relation, personal selling. Personal selling का मतलब चलिए वहाँ बताते हैं, है इसमें से पर्सनल सेलिंग है। एडवर्टीजमेंट का मतलब होता है जब आप अपना एडवर्टाइज किसी न्यूज़पेपर में, किसी टीवी पर, कहीं सोशल मीडिया पर जब आप देते हैं तो उसको बोलते हैं एडवर्टीजमेंट। एडवर्टीजमेंट की खासियत होती है, एक तो इकोनॉमिकल होता है, यानी कि आपको थोड़े कम पैसों में पड़ता है। अब ये क्यों पड़ता है कम पैसों में? भाई आपने अपने एडवर्टीजमेंट के लिए दस हजार रुपए दिए, तो आप क्या करेंगे, इन दस हजार रुपए को अपने सारे कस्टमर्स के ऊपर डाल देंगे, अपनी कॉस्ट को दस दस पैसे करके भी बढ़ाएंगे तो ये कवर हो जाती है और इसकी वाइड रीच होती है एडवर्टीजमेंट की। सेल्स प्रमोशन क्या होता है? सेल्स प्रमोशन होता है वन प्लस वन फ्री, चाय पत्ती लेके जाएं उसके साथ डब्बा फ्री, दाल लेके जाएं उसके साथ थैला फ्री, तो ये होता है हमारा सेल्स प्रमोशन। बेसिकली ये टेम्परेरी सेल्स को बूस्ट करने के लिए होता है कुछ समय के लिए, या तो कभी-कभी ऐसा होता है कि कंपनी स्टॉक क्लियर करने के लिए प्रमोशन डाल देती है, या फिर कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है तो लोगों को उसका टेस्ट बताने के लिए, उसको हैबिचुअल बनाने के लिए वो लोगों को देती है। तो ये होता है सेल्स प्रमोशन। पर्सनल सेलिंग का मतलब होता है जब आप फेस टू फेस किसी एग्जीक्यूटिव, किसी कंपनी के सेल्स एग्जीक्यूटिव से बात करते हैं। जैसे कोई बंदा आपके यहाँ पे आ जाता है, मैम आप ये वाला प्रोडक्ट ले लीजिए, सर आप ये वाला प्रोडक्ट ले लीजिए। घरों में काफ़ी सारे आते हैं ब्यूटी प्रोडक्ट्स बेचने के लिए और आरओ बेचने के लिए, ये सब चीज़ें, बर्तन वगैरह, ये सब चीज़ें बेचने के लिए आते हैं। और आजकल नया ट्रेंड चला है, जब आप मॉल्स में जाते हैं तो वो हमें क्रेडिट कार्ड बेचते हैं कि सर क्रेडिट कार्ड ले लीजिए, अकाउंट खुलवा लीजिए। That is called personal selling. जब हम और एक कंपनी का सेल्स एग्जीक्यूटिव आपस में एक दूसरे से फेस टू फेस बात करते हैं, that is called personal selling. तो ये भी, ये तीनों हमारे क्या थे, हमने आपको पहले ही बता दिए थे। अब आता है ट्रेडमार्क। ट्रेडमार्क क्या आता है? Branding, packaging, labelling, brand, brand mark, trademark, ये किसका पार्ट है? ये पार्ट है हमारे प्रोडक्ट मिक्स का, ठीक है। तो यहाँ पे क्या पूछा है, it regularly use different communication tools to increase its sales, which of the following is not a communication tool. ये तो तीनों कम्युनिकेशन टूल हैं, ये तो हमारे प्रमोशनल टूल हैं, but trademark is not the communication और प्रमोशनल टूल। तो आंसर हमारा हो जाएगा सिंपली दैट इज डी। हाँ जी, चलते हैं, चार क्वेश्चन हो गए। अब नेक्स्ट Case Study पे आ जाते हैं फटाफट। नेक्स्ट Case Study क्या कहती है? Prince Burgers has many branches through the country. एक कंपनी है Prince Burgers, the country at a highly busy places of the cities. It believes in dealing with its customers on its own by providing them freshly prepared burger by its own staff. The company has a wide base of customers. Company के पास बहुत ज़्यादा customers हैं, wide base of customers. The company has kept the nature of its channel, so because of the advantage it serves. It has always tried to please its customers and for this reason the services are fast. उसकी सर्विसेज कैसी हैं? फास्ट है भाई, सर्विसेज फास्ट है, अच्छी क्वालिटी है, तभी तो कस्टमर्स उस पर अट्रैक्ट हो रहा है। The company has the vision of providing quick and timely delivery of services to its customers.
The company has decided to launch an adverti- advertising campaign for certaining awareness about its new products. ठीक है, कंपनी चाहती है एडवर्टाइजिंग कैंपेन लॉन्च करना, किस लिए? अपने प्रोडक्ट्स की सेल को बूस्ट करने के लिए और अपने प्रोडक्ट्स के बारे में अवेयर कराने के लिए अपने कस्टमर्स को। It has contacted the country's leading advertisement making agency for this purpose. For the company, <laughs> further, the company has decided to start a scheme where a burger will be provided with an additional cold drink. अच्छा, बर्गर के साथ एक cold drink free on all days of the first week of the month. मतलब जो फर्स्ट वीक मंथ का आएगा, जनवरी फेब मार्च, फर्स्ट वीक में हर बर्गर के साथ वो एक कोल्ड ड्रिंक फ्री देंगे। सिंपल केस है, प्रिंस बर्गर है, कस्टमर बेस बहुत है उसका, क्योंकि वो लोगों को फास्ट सर्विस प्रोवाइड कराती है, बट वो अब चाह रही है कि अपने कस्टमर्स को और बढ़ाए, अपने जो प्रोडक्ट है उससे अवेयरनेस बढ़ाए, और उसने इसीलिए प्रमोशनल टूल के लिए एक एडवर्टीजमेंट एजेंसी भी हायर करी है जो उसको सर्विसेज प्रोवाइड करेगी, और उसने एक स्कीम लगाई है महीने के पहले हफ्ते के सारे दिन, सातों दिन एक बर्गर के साथ एक cold drink free free free. ठीक है, चलते हैं इसके क्वेश्चंस के ऊपर। सिंपल क्वेश्चन है, नॉर्मल ऐसे ही हो जाएगा। It has always tries to please its customers and for this reason the services are fast. The services are fast. Which component of physical distribution is given due attention for this? अब देखिए फास्ट का मतलब क्या है? फास्ट का मतलब क्या है? जो बर्गर प्रोड्यूस हुआ, जो बर्गर प्रोड्यूस हुआ वो कस्टमर तक कैसे पहुंच रहा है? वो बहुत फास्ट पहुंच रहा है। जैसे कि मैंने मिंत्रा से कपड़े मंगाए, मैंने आज रात को प्लेस किए, कल सुबह वो मेरे पास आ गए। तो this is called order processing. अभी हमने पहले भी डिस्कस किया था। तो वो टाइम कितना ले रहा है? वो टाइम ले रहा है केवल और केवल 12 घंटे। बट यहाँ पर बर्गर बहुत तेजी से जा रहा है। बर्गर तो ऐसा नहीं हो सकता आप 12 घंटे बाद खाएं। इसका मतलब वो अगर डिलीवर भी कर रहे हैं तो 20, 25, 30 मिनट मैक्स टू मैक्स एक घंटे में वो पहुंचा देते होंगे। तो it means it is really fast. तो रियली फास्ट का मतलब जो है प्रोडक्शन से लेके कस्टमर तक जल्दी पहुंचना, it means he is fast. Inventory control, inventory का मतलब होता है स्टॉक। तो यहाँ कहीं स्टॉक से रिलेटेड बात की गई है कि वो स्टॉक को जल्दी खत्म कर देते हैं या स्टॉक को बहुत अपने पास रखते हैं, रॉ मटेरियल रखते हैं, इसकी तरह की कोई भी बात नहीं की गई है। ट्रांसपोर्टेशन की बात नहीं की गई है, स्टोरेज गोडाउन्स की बात नहीं की गई है। यहां पर बात किसकी की गई है? ऑर्डर प्रोसेसिंग की।
<clears throat> It always tries to please the customer. For this reason the services are very fast. Which component of physical distribution is given due attention for this? कौन सा फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन का आ गया? That is called order processing. काम को जल्दी करना, it means you are taking small cycle for processing the order. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है the company has decided to launch an advertising campaign for creating awareness about the about its new product. It has contacted the country's leading advertisement making agency for this purpose. Which of the following is the distinguishing feature of advertising as compared to other tools of promotion? अब देखिए, हमने आपको क्या बताया था? एडवर्टाइजिंग। एडवर्टाइजिंग के अंदर हमने आपको क्या बताया था? सबसे पहले तो ये इकोनॉमिकल होता है, यानी कि बहुत महँगा नहीं होता। और दूसरी बात, इसका क्या होता है, इसकी वाइड रीच होती है, ये ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास पहुँच सकता है। चलिए एक एग्जांपल लेते हैं। आपने एक पाँच बंदे रखे और आपने कहा कि भाई जाइए और घर घर जाके हमारे प्रोडक्ट के बारे में बताइए, तो पाँच बंदे मैक्सिमम कितने घरों में चले जाएँगे? चलिए मैंने माना पचास घर में एक बंदा चला जाएगा, तो एक दिन में ढाई सौ घरों में गए। बट वही मैंने एक न्यूज़पेपर में ऐड दे दिया तो वो लाखों घरों में पहुँच सकता है। तो एडवर्टाइजिंग का सबसे पहला एक तो इकोनॉमिकल और दूसरा वाइड रीच। तो इसमें देखा गया which of the following tools distinguish feature of advertising. Promotional tool तो और भी हैं, पब्लिक रिलेशन है, वो बहुत महँगा कंसेप्ट है, पर्सनल सेलिंग है, उसकी रीच जो होती है बहुत लिमिटेड होती है, ठीक है। तो एडवर्टाइजिंग हमारा ऐसा बचता है जो उसके अंदर हम कम पैसों में ज्यादा लोगों तक अपनी बात पहुँचा सकते हैं। तो पर्सनलाइज्ड, पर्सनलाइज्ड के अंदर तो भाई पर्सनल सेलिंग में होता है। शॉर्ट टर्म, शॉर्ट टर्म नहीं होता एडवर्टाइजिंग, लॉन्ग टर्म होता है। तो ये भी नहीं, ये भी नहीं, mass reach will be the answer. देखेंगे नेक्स्ट, फ्लेक्सिबल नहीं, फ्लेक्सिबल जो होता है मैसेज, अगर आप देखें, कभी आपने देखा होगा आपके घर में कोई बंदा आता है तो वो देखेगा कि आपको नीड क्या है, आपकी नीड के अकॉर्डिंग वो आपके प्रोडक्ट के विशेष, अपने प्रोडक्ट की विशेषताएँ बताएगा। पड़ोसी के घर में जाएगा, उसकी नीड के अकॉर्डिंग दो तीन विशेषताएँ उसके अंदर ऐड कर देगा और पुरानी वाली हटा लेगा। तो इस is called flexibility. But advertisement में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती, जो आपने तीन लाइन लिख के भेजी है वही तीन लाइन हर घर में जाएँगी, फ्लेक्सिबल नहीं हो सकता। तो ये भी किसका पार्ट है, ये भी पर्सनल सेलिंग का पार्ट है। तो आंसर हमारा सिंपल हो जाएगा मास रीच, मास रीच या फिर वाइड रीच, इसका मतलब ज्यादा लोगों तक एक बार में पहुँचना। Answer is C, that is mass reach. ठीक, चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, further the company has decided to start a scheme where a burger will be provided with an additional cold drink. देखिए भाई, फर्स्ट वीक में उसने क्या बोला था, फर्स्ट वीक में बोला था कि भाई अगर तुम बर्गर लोगे तो उसके साथ में एक कोल्ड ड्रिंक आपको बिल्कुल फ्री मिलेगी।
On all days of the first week of the month. Which promotion tool is used by the company here? कौन सा प्रमोशनल टूल कंपनी का यहाँ पर दिख रहा है? देखिए भाई सिंपल है, वो किस लिए कर रहा है? लोगों तक अपने प्रोडक्ट को पहुँचाने के लिए। That is called sales promotion. हमने बताया था एक के साथ एक चीज फ्री। आपको अपनी सेल्स बूस्ट करनी है तो ये सबसे अच्छा मेथड होता है, ये शॉर्ट टर्म के लिए होता है। एडवर्टाइजिंग नहीं, सेल्स प्रमोशन हो सकता है। पर्सनल सेलिंग यहाँ पर नहीं कर रहा क्योंकि वो तो एडवर्टाइजिंग कर रहा है। पब्लिक रिलेशन नहीं कर रहा। पब्लिक रिलेशन का मतलब होता है जब आप इवेंट्स करते हैं अपनी पब-, अपनी इमेज को, इमेज बिल्डिंग जब आप करते हैं, आप अपने स्टेक होल्डर्स को ध्यान में रखते हुए जब करते हैं, that is called public relation. Public relation में आगे किसी क्वेश्चन में बात करेंगे विस्तार से। फिलहाल यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा आंसर, सेल्स प्रमोशन। वो ऐसा क्यों कर रहा है? Which promotional tool is used by the company here, तो वो कर रहा है sales promotion. Answer is B, sales promotion. ठीक, चलिए आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए case study number 4। Case study number 4 क्या कहती है हमारी? Temptation is a famous retail chain selling large variety of products in the Indian market. It is associated with food and beverage industry and deals in manufacturing in tasty, hygienic and authenticated Indian food items. It enjoys good reputation in the market due to the high quality products sold by it. Their products are sold in different packs with different quantities, different pack with different quantities. Recently, the concern has switched to eco-friendly product packaging in place of the plastic ones. अब उन्होंने सोसाइटी का भी ध्यान रखना शुरू किया, प्लास्टिक पैकेजिंग को हटा दिया और इको फ्रेंडली पैकेजिंग ले आए, जैसे कि नॉर्मल पेपर वगैरह की। Beside, it offers regular discounts to its customers and easy credit terms to its retailers. It sells its products through its own retail shops. समझ आ गई बात? नॉर्मल सी केस स्टडी है। एक कंपनी है, इंडियन फूड आइटम्स बनाती है, बेवरेजेस वगैरह, स्नैक्स वगैरह, हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स बनाती है, बहुत क्वालिटी अच्छी होती है। अब उसका कंसर्न थोड़ा सोसाइटी की तरफ भी आया है, वो अब इको फ्रेंडली पैकेजिंग में अपने प्रोडक्ट्स दे रही है, कस्टमर्स को अच्छे डिस्काउंट देती है, रिटेलर्स को अच्छी क्रेडिट फैसिलिटी देती है, ठीक है। और वो प्रोडक्ट अपने रिटेल, अपने शॉप्स के, इस रिटेल शॉप से बेचती है। सिंपल। चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या कहता है? It enjoys good reputation in the market due to high quality products sold by it. This resulted in fixation of higher prices by the concern. The factor responsible for this is. अब बात किसकी करी है? हायर प्राइसेस की। कौन सा फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है? Pricing objective, product cost, competition in the market, government policies. देखिए भाई, कोई भी आदमी अपना प्रोडक्ट का प्राइस ऊपर क्यों करता है?
क्योंकि उसका ऑब्जेक्टिव होता है कि वो अच्छी क्वालिटी दे रहा है तो वो पैसों से कंप्रोमाइज नहीं करे। अच्छी क्वालिटी के बाद अगर आप प्राइस कम रखेंगे तो आपके प्रोडक्ट को लोअर ग्रेड का समझा जाएगा। अब जैसे एक बहुत अच्छी मोबाइल फोन कंपनी है, लोग उस पर ज्यादा पैसा क्यों देते हैं? क्योंकि वो ब्रांड बन चुका है। अब उसका ऑब्जेक्टिव है that is called skimming price policy. पहले ही शुरुआत में वो इतना प्राइस रखते हैं कि कोई कॉम्पिटिटर वहां तक पहुंच ही ना पाए। तो उसने प्राइस हायर क्यों रखा? For the pricing objective, for the product cost, for the competition in the market, for the government policies. उसकी क्वालिटी अच्छी है इसलिए उसने प्रोडक्ट का प्राइस ज्यादा रखा। तो आंसर हमारा बेस्ट हो जाएगा प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव्स। उसका ऑब्जेक्टिव ही है कि वो अपने प्रोडक्ट का प्राइस हाई रखे और क्वालिटी ज्यादा अच्छी रखे। प्रोडक्शन कॉस्ट की बात नहीं की गई है यहाँ पर, कहीं पे भी प्रोडक्ट कॉस्ट को कम करने की बात नहीं की गई है। Competition in the market, competitor की बात नहीं हुई है पूरी के इसमें, गवर्नमेंट पॉलिसीज की भी बात नहीं हुई है। आंसर हमारा सिंपल हो गया प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव्स। अब आप कहेंगे प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव्स में आप दो वर्ड बोल रहे हैं बार बार, that is called skimming price policy और एक और होता है that is called penetrating price policy. अब देखिएगा आप खुद ही समझ जाएंगे कौन सी कंपनीज पेनिट्रेटिंग पॉलिसी यूज करती हैं, कौन सी स्किमिंग पॉलिसी यूज करती हैं। स्किमिंग प्राइस में क्या होता है, शुरुआत में बिल्कुल स्टार्टिंग में प्रोडक्ट का प्राइस जो होता है बहुत ज्यादा रखा जाता है, जिससे कि एक लेवल के कस्टमर्स उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। और जब उसको लगता है कि अब दूसरे कस्टमर्स भी आने लगे, वो जो एक क्रीम थी स्किमिंग द क्रीम, जो स्किमिंग प्राइस होती है ना, स्किमिंग का मतलब होता है वो जो मलाई होती है वो सब खा जाता है, फिर उसके बाद जो छटा हुआ माल रह जाता है वो नॉर्मल कस्टमर्स के लिए कम प्राइस पे बेच देते हैं। तो इसलिए ऐसा होता है कि कोई भी उनके कंपटीशन में ना आ पाए शुरुआत में। और ये वही लोग कर सकते हैं जिनकी ब्रांड बहुत अच्छा है, जिनकी गुडविल बहुत बढ़िया है, जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स बड़े शानदार चल रहे हैं। पेनिट्रेटिंग प्राइस में क्या करते हैं, पहले प्रोडक्ट का प्राइस कम रखा जाता है, फिर उसके बाद जैसे उसका कस्टमर बेस बढ़ना शुरू हो जाता है तो हल्का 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 करके उसका प्राइस बढ़ाया जाता है। तो ये प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, प्राइसिंग पॉलिसीज होती हैं डिफरेंट डिफरेंट। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ये आपको हमने कुछ एक्स्ट्रा बताया है, ये आपके कोर्स में अभी नहीं है फिलहाल। ठीक, पहले होता था, आप you are happy, you are lucky one कि आपके पास नहीं है ये चीज। चलिए फिर भी पता होनी चाहिए, आगे कभी भी काम आ सकती है और आती ही है ये सारी चीजें। ठीक, चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे हमारे, their products are sold in different packs with different quantities, यानी कि 50 ग्राम का भी पैक है, 500 ग्राम का भी पैक है और 1000 ग्राम का भी पैक है।
different packs with different quantities. This will enable its customers to exercise the right of. कौन सा राइट है उसके पास कि भाई 50 ग्राम भी ले सकता है, 500 ग्राम भी ले सकता है, 1000 ग्राम भी ले सकता है, ठीक। Right to safety, right to be heard, right to choose, ये जो है थोड़ा कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट वाली बात आ गई कि भाई जो हमने पांच पढ़े थे कि हमारे पास होना चाहिए right to choose, right to heard, right to safety, यहाँ पर कौन सी दर्शाता है कि भाई कस्टमर के पास पूरा राइट है कि वो कौन सा पैक चूज करेगा। तो सिंपली हमारा आंसर क्या हो जाएगा, right to choose. Right to safety का मतलब कि आपका प्रोडक्ट ऐसा ना हो जो सोसाइटी के लिए या कस्टमर के लिए हार्मफुल हो। राइट टू बी इंफॉर्म्ड का मतलब है आपका प्रोडक्ट फुल डिटेल्स कस्टमर को दे कि उसके अंदर क्या-क्या चीजें हैं, उसका बैच नंबर, एक्सपायरी डेट, ये सब। राइट टू बी हर्ड का मतलब अगर आपके साथ कुछ गलत होता है तो आप जो है जा सकते हैं कंज्यूमर कोर्ट में, आपकी सुनवाई पूरी होगी वहां पर। फिलहाल यहाँ पर केस में क्या कहा गया है, उसने different quantities different different packets में करके बेच रहा है। अब कस्टमर के पास पूरे ऑप्शन है, वो जो चाहे वो ऑप्शन खरीद सकता है। That is called right to choose. Answer हमारा हो जाएगा सी, राइट टू चूज। चलिए जी, आंसर इज सी। चलिए भाई, क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा, which marketing concept is following by the hotel. कौन सा मार्केटिंग कंसेप्ट होटल फॉलो कर रहा है? सेलिंग कंसेप्ट यानी कि वो अपनी सेल्स को बढ़ा रहा है, किस चीज से? सेल्स प्रमोशन से या एग्जिस्टिंग ऑफर्स से। प्रोडक्ट कंसेप्ट का मतलब क्या वो अपनी क्वालिटी को इंक्रीज कर रहा है। प्रोडक्शन कंसेप्ट का मतलब क्या वो अपना प्रोडक्शन केवल बढ़ा रहा है जिससे उसकी पर यूनिट कॉस्ट जो है वो कम हो रही है, ऐसा कुछ कर रहा है। या फिर मार्केटिंग कंसेप्ट, वो कस्टमर की नीड्स को देखते हुए वो अपने प्रोडक्ट को आगे बढ़ा रहा है। तो यहां पर क्या होगा, देखिए भाई कस्टमर की नीड क्या है, कस्टमर को परेशानी हो रही है। अब यहां पर उसने उस परेशानी को आइडेंटिफाई किया और उस परेशानी को दूर कर दिया। अब यहां पर अगर मार्केटिंग कंसेप्ट नहीं होता तो हम प्रोडक्ट कंसेप्ट रख सकते थे कि भाई उसने एक फीचर को, एक क्वालिटी को ऐड कर दिया। बट मार्केटिंग कंसेप्ट जो होता है वो प्रोडक्ट कंसेप्ट को भी अपने अंदर इंक्लूड कर लेता है। क्यों? क्योंकि पहले वो देखता है कि भाई नीड कैसी है, नीड के बाद उस हिसाब से वो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करके देता है और अपने फीचर उसके अंदर ऐड कर देता है। तो यहाँ पर मार्केटिंग कंसेप्ट है, तो marketing concept is the best concept. In the marketing concept, first we identify the need and want as the, of the customer, then we will provide the product according to the need and want of the customer. Societal अगर यहाँ पर होता, अगर कोई सोसाइटी से रिलेटेड बात होती तो उसके अंदर मार्केटिंग कंसेप्ट भी इंक्लूड हो जाता। तो हमारा आंसर इसके हिसाब से क्या हो जाएगा, हमारा आंसर सिंपल हो जाएगा, that is D, marketing concept. क्योंकि उसने पहले आइडेंटिफाई किया, उसने आइडेंटिफाई किया कि भाई परेशानी हो रही है होटल तक आने में, चलिए आंसर हमारा सिंपल हो गया। चले अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? What is the main focus of the concept identified in question number three? Question number three में कौन सा कंसेप्ट हमने आपको बताया था? Marketing concept. Marketing concept क्या कहता है? पहले आप जो है अपने मार्केट को स्कैन करिए। मार्केट को स्कैन करने का मतलब प्रोडक्ट की नीड देखिए कि कस्टमर क्या चाहता है, कस्टमर की वांट्स क्या क्या हैं, कस्टमर किस तरह का प्रोडक्ट चाहता है, फिर उसके बाद प्रोडक्ट को लॉन्च करना होता है। प्रोडक्शन या सेलिंग की तरह नहीं बस आपको प्रोडक्शन बढ़ाना है या सेल्स बढ़ानी है, नहीं। मार्केटिंग कंसेप्ट कहता है पहले identify the need then launch the product. जो कस्टमर चाहता है उसको इस हिसाब का प्रोडक्ट दे दो। ठीक है जी। तो मार्केटिंग कंसेप्ट में हम क्या करते हैं, which is the main focus of the concept? Existing product नहीं, क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट नहीं, क्वांटिटी नहीं, कस्टमर नीड्स। क्या आता है मार्केटिंग कस्टम, अ, में? कस्टमर नीड। और मैंने पहले भी बोला है अगर कस्टमर नीड्स नहीं होता तो क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट ले सकते थे, बट यहां पर कस्टमर नीड आ गया। मार्केटिंग कंसेप्ट तो खुद ही सारे कंसेप्ट्स को अपने अंदर इंक्लूड कर रहा होता है, ठीक। बट उसने क्या है, हुक्स एंड क्रुक्स को हटाया है। उसने कहा है कि भाई नहीं, ऐसा नहीं कि हम कुछ भी बेच डालेंगे, हम वो बेचेंगे जो कस्टमर चाहता है। हम सेलिंग कंसेप्ट नहीं करेंगे, हम रिग्रेसिव नहीं करेंगे सेलिंग, आपने प्रेशराइज करके कस्टमर को खरीदवा दिया, ऐसा नहीं, ठीक। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सिंपल कस्टमर नीड्स। तो यहां तक हमारा आंसर आ गया डी, और केस स्टडीज हो गई हमारी मार्केटिंग की पूरी। तो इसी के साथ मैं उम्मीद करता हूं आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा। कोई भी क्वेरी है फौरन हमें लिख दीजिए, हमारी टीम बहुत तेजी के साथ आपको कांटेक्ट करेगी और उस क्वेरी को दूर करने की पूरी कोशिश करेगी, और इवन वो क्वेरी पूरी आपकी ज़रूर ख़त्म हो जाएगी, ठीक। तो इसी के साथ हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, गुनगुनाते रहिए और जुड़े रहिए केल्विन के साथ, ठीक है। धन्यवाद।